हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी साथियों का Xmart Study यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में आज जनवरी 2023 से जून 2023 तक का कंप्लीट Last 6 month का करंट अफेयर्स करेंगे। टॉप देखिए 225 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हम लोग आज इस क्लास में करने वाले हैं। और साथियों जून के अलावा अभी जुलाई महीना चल रहा है, जुलाई 2023, तो अभी तक के जुलाई के भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को मैंने इस वीडियो में, इस क्लास में आज शामिल कर दिया है। तो आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल ये क्लास आपका होने वाला है। चाहे एसएससी का कोई एग्जाम हो, यूपीएससी, पीसीएससी क्यों ना हो, SSC, CGL, CHSL, MTS, Bihar police, Madhya Pradesh police, Uttar Pradesh police, कोई भी स्टेट लेवल की आप कोई भी सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हो, सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आज के इस क्लास में top 225 multiple choice important question answer हम लोग करेंगे, जो कि आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। तो शुरू करेंगे पहले क्वेश्चन के साथ और देखिएगा आज के क्लास का पहला क्वेश्चन है। साथियों आपको बता दें, एक ही वीडियो में कंप्लीट क्लास करेंगे, कोई भी पार्ट वाइज नहीं है, आपको एक ही क्लास में सारे क्वेश्चन मिलने वाले हैं, मतलब कि इसी क्लास में। तो अंत तक जरूर देखिएगा। देखिए आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन शंघाई सहयोग संगठन यानी एससीओ का नौवां सदस्य देश बना है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और साथियों देखिएगा, आपको याद रखना है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका हो जाएगा साथियों ऑप्शन नंबर सी, ईरान। देखिए कौन सा शंघाई सहयोग संगठन यानी एससीओ का नौवां सदस्य देश बना है? तो ईरान। पहले 8 सदस्य देश थे, अब ईरान को लेकर 9 सदस्य देश जुड़ चुका है शंघाई सहयोग संगठन में, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस शहर में भारत की पहली ड्रोन पुलिस यूनिट लॉन्च की गई है? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए तो हाल ही में किस शहर में भारत की पहली ड्रोन पुलिस यूनिट लॉन्च की गई है? तो याद रखिएगा चेन्नई में, चेन्नई तमिलनाडु, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे वर्ष 2022-23 के लिए AIFF पुरुष फुटबॉलर ऑफ द ईयर का पुरस्कार मिला है? तो याद रखिएगा साथियों, देखिए option number C correct answer है, लाली यांजू, आ, लाली, माफ करना यार, देखिए लाली यांजू आला छांगटे, इनका नाम थोड़ा लंबा चौड़ा है, आपको याद रखना है। चलिएगा आज का अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो हाल ही में किस पुरुष फुटबॉल टीम ने सैफ चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिएगा। राइट आंसर है भारत ने, ऑप्शन नंबर सी। साथियों आप लोग क्लास को जरूर लाइक करते चलिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। आप में से कोई भी साथी नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो। और साथियों क्लास को अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिएगा। देखिए अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में एसबीआई के नए मुख्य वित्तीय अधिकारी यानी सीएफओ यानी चीफ फाइनेंस ऑफिसर बने हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा option number B Kameswara Rao Kodavanti, है ना, जो कि एसबीआई के नए मुख्य वित्तीय अधिकारी यानी सीएफओ बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, क्लास आपको बिल्कुल फास्ट करवा रहे हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है और एक ही क्लास में करना है। तो देखिए, प्रतिवर्ष पूरे भारत में 1 जुलाई को राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस किसके या किनके जन्मदिन पर मनाया जाता है? 1 जुलाई को साथियों नेशनल डॉक्टर्स डे यानी राष्ट्रीय चिकित्स-, चिकित्सक दिवस मनाया जाता है। पूछा है किनके जन्मदिन पर मनाया जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, याद रखिएगा डॉक्टर विधान चंद्र रॉय के जन्मदिन पर। Option number B right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस टीम ने एशियन कबड्डी चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है? तो देखिए, एशियन कबड्डी चैंपियनशिप 2023 का खिताब किस देश ने जीता है या किस टीम ने जीता है, किस देश की टीम ने? तो भारत ने, याद रखना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, भारत करेक्ट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व क्षुद्र ग्रह दिवस ये किस तारीख को मनाया जाता है? तो राइट आंसर है साथियों 30 जून को, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष भारत भर में 29 जून को राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस किनके जन्म दिवस पर मनाया जाता है? तो याद रखिएगा साथियों पीसी महालनोबिस के जन्म दिवस पर। पीसी महालनोबिस पता है ना साथियों, जो द्वितीय पंचवर्षीय योजना थी भारत की, जिसका समय अवधि आपका 1956 से 1961 तक था, इसका जो मॉडल है वो इन्होंने ही तैयार किया था, ठीक है। पीसी महालनोबिस, इनका पूरा नाम है ये प्र-, प-, प्रशांत चंद्र महालनोबिस, याद रखिएगा। इनका जन्म दिवस जो है वो 29 जून को मनाया जाता है और उस दिन को चिन्हित करने के लिए राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है साथियों, देखिएगा, कौन व्यक्ति हाल ही में केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी सीबीआई के नए विशेष निर्देशक बने हैं? तो सीबीआई के नए विशेष निर्देशक कौन बने हैं? तो याद रखिएगा अजय भटनागर जी, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन विश्व क्रिकेट में लगातार 100 टेस्ट मैच खेलने वाले प्रथम गेंदबाज बन गए हैं? तो याद रखिएगा option number C Nathan Lyon, जो कि ऑस्ट्रेलिया के हैं और ये लगातार विश्व क्रिकेट में 100 टेस्ट मैच खेलने वाले प्रथम गेंदबाज बन गए हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आईएएस अनुराग वर्मा, आईएएस देखिए आईएएस, ठीक है, आईएएस अनुराग वर्मा को किस राज्य का नया मुख्य सचिव नियुक्त किया गया है? तो याद रखिएगा साथियों पंजाब राज्य का, Punjab, option number B. Next है, कौन व्यक्ति हाल ही में हिंदुस्तान यूनिलीवर के नए एमडी और सीईओ बने हैं? तो देखिए हिंदुस्तान यूनिलीवर के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो याद रखिएगा Rohit Jawa, option number D. Next है, हाल ही में 23 जून 2023 को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस मनाया गया, जिसे पहली बार किस वर्ष मनाया गया था? तो देखिए 23 जून को ओलंपिक दिवस मनाया जाता है, तो इसको पहली बार मनाया गया था साथियों 1948 में, याद रखना, option number D right answer है, वर्ष 1948 में। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस ये किस तारीख को मनाया जाता है? तो याद रखिएगा 23 जून को, option number C right answer है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन ब्रिक्स सीसीआई डब्ल्यू ई की नई अध्यक्ष बनी है? तो राइट आंसर है साथियों याद रखिए Ruvi Sinha ji, option number B.
नेक्स्ट है, हाल ही में जारी ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2023 में एक सौ छिया, देखिए 146 देशों की सूची में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो याद रखिएगा एक सौ सत्ताईसवां। देखिए ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2023 में भारत का जो रैंक है वो 146 देशों की सूची में एक सौ सत्ताईसवां है। अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व संगीत दिवस यानी वर्ल्ड म्यूजिक डे ये किस तारीख को मनाया जाता है? तो याद रखिएगा 21 जून को, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, हाल ही में कौन 200 अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाले पहले पुरुष फुटबॉलर बन गए हैं? तो याद रखिएगा Cristiano Ronaldo, option number C. कौन व्यक्ति हाल ही में महेश कुमार जैन के स्थान पर आरबीआई के नए डिप्टी गवर्नर बने हैं? तो देखिए महेश कुमार जैन जो कि पहले आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के नए डिप्टी गवर्नर थे, अब उनके जगह पर नए कौन बने हैं? तो याद रखिएगा Swaminathan Janakiraman ji, option number D. याद रखिए स्वामीनाथन जानकीरमन जी ये जो है आरबीआई के नए डिप्टी गवर्नर बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन एशियन चैंपियनशिप में पदक जीतने वाली पहली भारतीय तलवारबाज बनी है? तो देखिए एशियन चैंपियनशिप में पदक जीतने वाली पहली भारतीय तलवारबाज कौन बनी है? तो Bhavani Devi, option number A right answer है। नेक्स्ट है, हाल ही में 21 जून 2023 को दुनिया भर में कौन सा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया? तो याद रखिएगा साथियों, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखिए नौवा, तो देखिए साथियों ये जो योग दिवस है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, ये पहली बार मनाया गया था 21 जून 2015 को, और अभी 2023 में जो मनाया गया वो नौवा था, नौवा संस्करण था, है ना। Option number D right answer है। हाल ही में कौन अमेरिका में पहली मुस्लिम महिला फेडरल जज बनी है? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका नुसरत चौधरी। याद रखिएगा, देखिए नुसरत चौधरी जो है साथियों ये अमेरिका में पहली मुस्लिम महिला फेडरल जज बनी है। नेक्स्ट है, कौन व्यक्ति हाल ही में रिसर्च एंड एनाला-, देखिए एनालिसिस विंग यानी रॉ, ठीक है, रॉ के नए प्रमुख बने हैं। तो रॉ के नए प्रमुख कौन बने हैं? तो रवि सिन्हा जी, याद रखिए। देखिए मैं एक वीडियो आपको वर्तमान में कौन किया है इससे भी एक वीडियो आपको बहुत ही जल्द कल ही आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, आप लोग उस वीडियो को देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने Nehru memorial museum and library society का नाम बदलकर क्या रखा है? तो देखिएगा साथियों, केंद्र सरकार ने Nehru memorial museum and library society का नाम बदलकर क्या रखा है? तो याद रखिएगा PM memorial museum and library society, ठीक है। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत के किस राज्य में गेको मिजोरा, देखिए गेको मिजोरा मैनसिस नामक उड़ने वाली छिपकली की एक नई प्रजाति खोजी गई है। तो इसको आप ट्रिक से याद रख सकते हैं साथियों। यहाँ पर मिजोरे में, देखिए मिजोरे में मिजोरम का नाम आ रहा है, तो मिजोरम राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश से संबंधित महिला खिलाड़ी नाहिदा खान ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? तो साथियों नाहिदा खान, और ये पाकिस्तान की थी ना, पाकिस्तान की महिला क्रिकेटर, तो इन्होंने संन्यास ले लिया है। ऑप्शन नंबर सी राइट है।
हाल ही में किस राज्य की सरकार ने राज्य में पद्म पुरस्कार प्राप्त करने वाले सभी हस्तियों को दस हजार रुपये मासिक पेंशन देने की घोषणा की है? यानी भाई जिन लोगों ने पद्म पद्म पुरस्कार यानी पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण ये सब पुरस्कार प्रा, प्राप्त किया है उनको प्रत्येक महीने दस हज़ार रुपया पेंशन के रूप में उनको दिया जाएगा। और ये घोषणा किया है किस राज्य ने? तो हरियाणा ने। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी हरियाणा। प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व रक्तदाता विश्व रक्तदाता दिवस है ना, यानी वर्ल्ड ब्लड डोनर डे, ये किस तारीख को मनाया जाता है? तो याद रखिएगा चौदह जून को। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। हाल ही में किस महिला खिलाड़ी को मई 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो देखिए राइट आंसर है थिपा थिपाचा पुथावोंग जो कि थाईलैंड की हैं। Option number B right answer है। हाल ही में किस पुरुष खिलाड़ी को मई 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो राइट आंसर है हैरी टेक्टर जो कि आयरलैंड के हैं। ऑप्शन नंबर बी। कौन व्यक्ति हाल ही में सीमा सुरक्षा बल यानी बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के नए महानिदेशक बने हैं? तो देखिए बीएसएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो Nitin Agarwal ji. Option number A right answer है। कौन व्यक्ति हाल ही में भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यानी यूआईडीएआई, ठीक है, देखिए यानी आधार के नए सीईओ कौन बने हैं? तो आधार के नए सीईओ अमित अग्रवाल जी बने हैं। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में किस टेनिस खिलाड़ी ने फ्रेंच ओपन 2023 में महिला एकल का खिताब जीता है? तो याद रखिएगा साथियों फ्रेंच ओपन 2023 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो याद रखिए Iga Swiatek. Option number B correct है। कौन व्यक्ति हाल ही में इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के बोर्ड ऑफ गवर्नेंस के नए अध्यक्ष बने हैं? तो याद रखिएगा Peter Elbers. Option number A right answer है साथियों। नेक्स्ट है, हाल ही में किस टेनिस खिलाड़ी ने फ्रेंच ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब जीता है? तो पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है फ्रेंच ओपन फ्रेंच ओपन 2023 में? तो याद रखिएगा नोवाक जोकोविच ने। Option number B right answer है। <clears throat> देखिएगा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस क्रिकेट टीम ने वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है? तो साथियों वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता है? तो ऑस्ट्रेलिया ने भारत को हराकर। Option number C right answer है। कौन व्यक्ति हाल ही में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के नए महानिदेशक बने हैं? तो देखिएगा साथियों भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो याद रखिएगा Janardan Prasad. Option number D right answer है, जनार्दन प्रसाद जी। अगला है, हाल ही में कौन खुद की इंटरनेट सेवा शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य बना है? तो साथियों खुद की इंटरनेट सेवा फोन को शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य केरल। याद रखिएगा केरल करेक्ट आंसर है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर बी।
हाल ही में जारी हुई 2023 की राष्ट्रीय संस्थान रैंकिंग फ्रेमवर्क में किसे ओवरऑल रैंकिंग में पहला स्थान मिला है? तो राइट आंसर होगा आईआईटी मद्रास को, ऑप्शन नंबर सी। देखिए एक चीज़ आपको बता दें, आपको केवल पढ़ना वही क्वेश्चन है जो आपको एग्जाम में पूछ लिया जाएगा, ठीक है। इसीलिए मैंने इस वीडियो में केवल मोस्ट इंपोर्टेंट सेलेक्टेड क्वेश्चंस को ही लिया है जो कि 110% आपके परीक्षाओं में पूछे जाने के चांसेस हैं, ठीक है। चलिएगा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्तित्व सुलोचना लाटकर का चौरानवे वर्ष की उम्र में निधन हुआ, वह कौन थी? तो साथियों सुलोचना लाटकर ये तो अभिनेत्री थी, actress, option number C right answer है अभिनेत्री। कौन व्यक्ति हाल ही में यूएनजीए के अठहत्तरवें अध्यक्ष के रूप में चुने गए हैं? तो देखिएगा राइट आंसर है साथियों option number C Dennis Francis, option number C. हाल ही में महाराष्ट्र राज्य के किस जिले का नाम बदलकर अहिल्याबाई होलकर नगर रखा गया है? तो याद रखिएगा अहमदनगर का, ऑप्शन नंबर डी। अहमदनगर का नया नाम क्या है? तो साथियों अहिल्याबाई होलकर नगर। नेक्स्ट है, हाल ही में कौन विश्व मौसम विज्ञान संगठन की प्रथम महिला महासचिव बनी है? तो देखिएगा राइट आंसर है option number B Celeste Saulo, जो कि साथियों विश्व मौसम विज्ञान संगठन की प्रथम महिला महासचिव बनी है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस टीम ने men's hockey junior Asia cup 2023 का खिताब जीता है? तो देखिएगा राइट आंसर है भारत ने, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में कौन भारतीय मूल की व्यक्ति विश्व मौसम विज्ञान संगठन के नए उपाध्यक्ष बने हैं? तो राइट आंसर है option number C Mrityunjay Mohapatra. Next है, हाल ही में 2 जून 2023 को भारत के किस राज्य ने अपना दसवां स्थापना दिवस मनाया? तो साथियों राइट आंसर है तेलंगाना। देखिए तेलंगाना की स्थापना हुई थी 2 जून 2013 को और अभी 2 जून 2023 को दसवां स्थापना दिवस मनाया तेलंगाना ने। 2 जून 2013 को जो है तेलंगाना आंध्र प्रदेश से अलग होकर अलग राज्य बना था। नेक्स्ट है, कौन व्यक्ति हाल ही में steel authority of India limited यानी सेल के नए अध्यक्ष बने हैं? तो देखिए सेल के नए अध्यक्ष बने हैं साथियों कौन? तो अमरेंदु प्रकाश, याद रखिएगा अमरेंदु प्रकाश, ये अभी स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी सेल के नए अध्यक्ष बने हैं। कौन व्यक्ति हाल ही में सोमा शंकर प्रसाद के स्थान पर यूको बैंक के नए प्रबंध निर्देशक यानी एमडी बने हैं? तो यूको बैंक के नए एमडी कौन बने हैं? तो याद रखिएगा option number C Ashwini Kumar, ठीक है। नेक्स्ट है, कौन व्यक्ति हाल ही में solar energy corporation of India limited के नए प्रबंध निर्देशक बने हैं? तो साथियों देखिए solar energy solar energy corporation of India limited के नए प्रबंध निर्देशक कौन बने हैं? तो अजय यादव जी, याद रखना Ajay Yadav, option number B.
हाल ही में किस देश से संबंधित लेखक जॉर्जी गोस्पोडिनोव ने इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2023 जीता है? तो राइट आंसर है बुल्गारिया के, option number C correct answer है। अगला है, कौन व्यक्ति हाल ही में नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त नियुक्त किए गए हैं? तो देखिए अभी वर्तमान में नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन नियुक्त किए गए हैं? याद रखिएगा Praveen Kumar Srivastava ji, option number B correct है साथियों। किस क्रिकेट टीम ने आईपीएल 2023 का खिताब जीता है? तो आईपीएल 2023 का खिताब जीता है आपका किसने? तो चेन्नई सुपर किंग्स ने। और उपविजेता टीम कौन थी? तो गुजरात टाइटंस। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा राज्य भारत का पहला पूर्ण ई शासित राज्य बना है? तो देखिए कौन सा राज्य भारत का पहला पूर्ण ई शासित राज्य बना है? तो राइट आंसर है साथियों केरल, ऑप्शन नंबर डी। अगला है, हाल ही में किसे वर्ष 2023-24 के लिए भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर है आर दिनेश जी को, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, हाल ही में कौन अंतरिक्ष में जाने वाली पहली अरब महिला बनी है? तो साथियों देखिएगा अंतरिक्ष में जाने वाली पहली अरब महिला कौन बनी है? तो राइट, राइट आंसर है साथियों रैयाना बर, Barnawi, option number B correct है, रैयाना बरनावी। नेक्स्ट है, हाल ही में किसे त्रिपुरा राज्य पर्यटन के नए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है? तो याद रखिएगा सौरभ गांगुली जी को, ऑप्शन नंबर बी। देखिए किस टेनिस खिलाड़ी ने इटालियन ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब जीता है? तो साथियों डैनिल मेदवेदेव ने, option number C correct answer हो जाएगा। अगला है, हाल ही में किसे भारतीय नौसेना के नए मास्टर जनरल, अ, सस्टेंस के रूप में नियुक्त किया गया है? तो देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा अमरदीप सिंह ओजला को, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस कब मनाया जाता है? तो साथियों राइट आंसर है 21 मई को, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में केंद्र सरकार ने किरण रिजिजू के स्थान पर किसे भारत का नया कानून मंत्री बनाया है? तो भारत का नया कानून मंत्री किसे बनाया गया है साथियों? तो अर्जुन राम मेघवाल जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में देखिए सिद्धारमैया, अ, देखिए सिद्धारमैया किस दक्षिणी राज्य के नए 22वें मुख्यमंत्री बने हैं? तो याद रखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो कर्नाटक के, ऑप्शन नंबर डी। कौन व्यक्ति हाल ही में तेल और गैस क्षेत्र की नियामक संस्थान पीएनजीआरबी के नए चेयरमैन बने हैं? तो राइट आंसर है A K Jain, option number C. Next question है, हाल ही में किसे भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की नई अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो साथियों राइट आंसर है रवनीत कौर को, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में शतरंज खिलाड़ी बुप्पला प्रणीत अब तक के भारत के कौन से वे ग्रैंड मास्टर बने हैं? तो राइट आंसर है बरासीवें ग्रैंड मास्टर। नेक्स्ट है, कौन व्यक्ति हाल ही में केंद्रीय जांच ब्यूरो के नए निर्देशक बने हैं, यानी सीबीआई के नए निर्देशक कौन बने हैं? तो साथियों राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर, अ, देखिए बी प्रवीण सूद। नेक्स्ट है, हाल ही में किसे माइक्रो, देखिए माइक्रो ब्लॉगिंग साइट ट्विटर की नई सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर है साथियों लिंडा याकारिनो को। लिंडा याकारिनो जो कि ट्विटर की नई सीईओ बनी है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन आईपीएल में अब तक सबसे तेज अर्धशतक लगाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं? तो यशस्वी जायसवाल, जो कि केवल तेरह गेंदों में इन्होंने जो है साथियों आईपीएल में अब तक का सबसे तेज अर्धशतक लगाया था। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन फैशन ब्रांड गुच्ची की देखिए पहली इंडियन ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर बनी है? तो याद रखिएगा राइट आंसर हो जाएगा साथियों देखिए आलिया भट्ट, एक बहुत ही बड़ा और बहुत ही कीमती ब्रांड है ये, याद रखिएगा। प्रतिवर्ष पूरे भारत में राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस यानी नेशनल टेक्नोलॉजी डे ये किस तारीख को मनाया जाता है? तो याद रखिएगा साथियों 11 मई को, option number C. Question number इकहत्तर है, हाल ही में किस महिला खिलाड़ी ने अप्रैल 2023 के लिए ICC player of the month का पुरस्कार जीता है? तो देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी नारूमोल चाईवाई, जो कि थाईलैंड की हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में किस पुरुष खिलाड़ी ने अप्रैल 2023 के लिए ICC player of the month का पुरस्कार जीता है? तो देखिएगा राइट आंसर हो जाएगा साथियों याद रखिएगा फखर जमान, जो कि पाकिस्तान के हैं, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में किस पुरुष खिलाड़ी ने वर्ष 2023 का Laureus Laureus world sportsman of the year का पुरस्कार जीता है? तो देखिए करेक्ट है Lionel Messi, option number B. हाल ही में पुलित्जर प्राइज 2023 के विजेताओं की घोषणा हुई है, जो किस क्षेत्र में दिया जाता है? आपसे पूछा है पुलित्जर प्राइज जो है, पुलित्जर पुरस्कार ये किस क्षेत्र में दिया जाता है? सिंपल सा क्वेश्चन है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी पत्रकारिता के क्षेत्र में। कौन व्यक्ति हाल ही में मेरिलबोन क्रिकेट क्लब यानी एमसीसी के नए अध्यक्ष बने हैं? तो देखिए राइट आंसर है option number C Mark Nicholas. हाल ही में जारी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 के 180 देशों में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो एक सौ इकसठवां। देखिए वर्ल्ड प्रेस दिवस जो है ये तीन मई को मनाया जाता है, याद रखिएगा। और साथियों 2023 के इंडेक्स में 180 देशों की सूची में भारत को एक सौ इकसठवां स्थान मिला है, याद रखिएगा। हाल ही में कौन भारतीय मूल के व्यक्ति विश्व बैंक के नए अध्यक्ष बने हैं? तो देखिए विश्व बैंक के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो Ajay Banga, option number C correct answer है साथियों, जो कि विश्व बैंक के चौदहवें अध्यक्ष हैं, याद रखिएगा। चलिएगा आज का अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। हाल ही में किसे अतनु कुमार दास के स्थान पर बैंक ऑफ इंडिया का नया एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है? तो देखिए अतनु कुमार दास जो कि बैंक ऑफ इंडिया के एमडी और सीईओ थे, इनके जगह पर अभी नया किनको नियुक्त किया गया है? तो रजनीश कर्नाटक को, याद रखना, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अगला है, हाल ही में कौन चीन के प्रथम विश्व शतरंज चैंपियन खिलाड़ी बने हैं? तो देखिएगा साथियों कौन चीन के प्रथम विश्व शतरंज चैंपियन खिलाड़ी बने हैं? तो डिंग, देखिए Ding Liren, option number C correct answer है साथियों। कौन व्यक्ति हाल ही में साइकिलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष बने हैं? तो देखिए साइकिलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो Pankaj Singh, option number C.
हाल ही में दिए गए फिल्म फेयर अवार्ड्स 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है? तो याद रखिएगा राजकुमार राव को। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है साथियों। हाल ही में किस राज्य में भारत की पहली वाटर मेट्रो सेवा का उद्घाटन किया गया है? तो देखिए भारत की पहली वाटर मेट्रो सेवा का उद्घाटन जो है ये केरल राज्य में किया गया है साथियों, ऑप्शन नंबर एक केरल। कौन व्यक्ति हाल ही में IT उद्योग की शीर्ष व्यापार संस्था नैसकॉम के वर्ष 2023-24 के लिए अध्यक्ष बने हैं? तो याद रखिएगा Anant Maheshwari, option number C. हाल ही में जारी विश्व बैंक के लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो याद रखिएगा अड़तीसवां स्थान, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में कौन जल बजट अपनाने वाला भारत का पहला राज्य बना है? तो साथियों जल बजट यानी वाटर बजट को अपनाने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो केरल, याद रखिएगा, option number D right answer है। देखिए प्रतिवर्ष विश्व पृथ्वी दिवस ये किस तारीख को मनाया जाता है? तो देखिएगा साथियों विश्व पृथ्वी दिवस ये 22 अप्रैल को मनाया जाता है, option number C right answer है। कौन व्यक्ति हाल ही में राष्ट्रीय तकनीकी अनुसंधान संगठन के नए अध्यक्ष बने हैं? तो देखिए राष्ट्रीय तकनीकी अनुसंधान संगठन के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, देखिएगा। देखिए साथियों national technology research organisation NTRO इसका फुल फॉर्म होता है, याद रखना। इसके नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो Arun Sinha, option number A correct answer है। हाल ही में कौन वीरता पुरस्कार पाने वाली भारतीय वायुसेना की पहली महिला अधिकारी बनी है? तो देखिए वीरता पुरस्कार पाने वाली भारतीय वायुसेना की पहली अधिकारी कौन बनी है? तो दीपिका मिश्रा, याद रखिएगा, option number B right answer है। हाल ही में केजाद भरूचा किस निजी क्षेत्र के बैंक के नए उप प्रबंध निर्देशक बने हैं? तो याद रखिएगा H D F C bank के, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में किसे वर्ष 2023 का लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड मिला है? तो 2023 का लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड का अवार्ड किसे मिला है? तो आशा भोसले को, याद रखिए, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में कौन विजडन, देखिए Wisden cricketer of the year सम्मान जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बनी है? तो राइट आंसर है Harmanpreet Kaur, option number A. अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन अज्ञात शवों का डीएनए डेटाबेस बनाने वाला भारत का पहला राज्य बना है? तो साथियों अज्ञात शवों का यानी जिन डेड बॉडी की पहचान नहीं होती है उन डेड बॉडीज का डीएनए डेटाबेस बनाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो हिमाचल प्रदेश, याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी। देखिए हाल ही में किस सुंदरी ने फेमिना मिस इंडिया 2023 का ताज जीता है? तो साथियों किस सुंदरी ने फेमिना मिस इंडिया 2023 का ताज जीता है? याद रखिएगा नंदिनी, देखिए नंदनी गुप्ता ने, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में कौन लसित मलिंगा का रिकॉर्ड तोड़कर आईपीएल में अब तक के सबसे तेज 100 विकेट लेने वाले गेंदबाज बने हैं? तो राइट आंसर होगा Kagiso Rabada, option number A. अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस शहर के उत्तर पूर्वी भारत के पहले एम्स का उद्घाटन किया गया है? तो देखिए उत्तर पूर्वी भारत का पहला एम्स का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? तो याद रखिएगा गुवाहाटी असम में, ऑप्शन नंबर बी।
प्रतिवर्ष पूरे भारत में 14 अप्रैल को किस महापुरुष की जयंती मनाई जाती है? तो राइट आंसर है भीमराव अंबेडकर की, ऑप्शन नंबर डी। किस पुरुष क्रिकेटर को मार्च 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो देखिए राइट आंसर है साकिब अल हसन को, जो कि बांग्लादेश के ऑलराउंडर प्लेयर हैं। किस शहर में भारत का पहला थ्री प्रिंटेड पोस्ट ऑफिस खोला जाएगा? तो देखिए भारत का पहला थ्री प्रिंटेड पोस्ट ऑफिस कहाँ खोला जाएगा? तो बेंगलुरु में। Option number C right answer है साथियों। हाल ही में भारत की पहली semi high speed regional rail का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो याद रखिएगा रैपिडेक्स, है ना, रैपिडेक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, हाल ही में किस राज्य की सरकार ने ऑनलाइन, ऑनलाइन गैम्बलिंग पर प्रतिबंध लगाने वाला विधेयक पास किया है? तो देखिएगा राइट आंसर हो जाएगा साथियों, याद रखिएगा सभी, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, तमिलनाडु ने, ऑप्शन नंबर बी। कौन व्यक्ति हाल ही में एलआईसी के नए मुख्य निवेश अधिकारी बने हैं? तो एलआईसी के नए मुख्य निवेश अधिकारी कौन बने हैं? याद रखिएगा Ratnakar Patnaik, option number C. 7 अप्रैल 2023 को मनाए गए विश्व स्वास्थ्य दिवस की थीम रखी गई थी क्या? तो देखिए 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है, तो दो, 2023 का थीम आपसे पूछ लिया गया है, तो याद रखना health for all, option number B, यानी स्वास्थ्य सभी के लिए। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन अमेरिकी प्रभाव वाले ग्रुप यानी नाटो का इकतीसवां सदस्य देश बना है? तो राइट आंसर है साथियों, याद रखिएगा Finland, option number D right answer है। कौन व्यक्ति हाल ही में आरबीआई के नए कार्यकारी निर्देशक के रूप में चुने गए हैं? तो देखिए आरबीआई के नए कार्यकारी निर्देशक के रूप में कौन चुने गए हैं? तो Neeraj Nigam, option number C right answer है। हाल ही में किसे सुजुकी मोटरसाइकिल इंडिया के नए प्रबंध निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर है केनिची उमेदा, याद रखिएगा Kenichi Umeda, option number A. कौन व्यक्ति हाल ही में दोपहिया वाहन कंपनी हीरो मोटोकॉर्प के नए सीईओ बने हैं? तो देखिए हीरो मोटोकॉर्प के नए सीईओ कौन बने हैं? तो Niranjan Gupta, option number A right answer है। हाल ही में भारतीय मूल के व्यक्ति अमेरिकी विदेश विभाग के नए सीईओ बने हैं। तो देखिए हाल ही में इनमें से कौन भारतीय मूल के व्यक्ति हैं जो अमेरिकी विदेश विभाग के नए सीईओ बने हैं? तो राइट आंसर है रिचर्ड वर्मा, माफ करना, बिल्कुल हाँ, Richard Verma, option number D. अगला क्वेश्चन है, हाल ही में इफ्को, देखिए इफ्को ने वर्ष 2022-23 के लिए कर्मचारी भविष्य निधि पर ब्याज दर 8.10% से बढ़ाकर कितना कर दिया है? तो याद रखना 8.15%, ऑप्शन नंबर ए। किस क्रिकेट टीम ने पहली बार आयोजित वुमेन्स प्रीमियर लीग 2023 का खिताब जीता है? तो देखिए वुमेन प्रिय, वुमेन्स प्रीमियर लीग 2023 का खिताब जीता है मुंबई इंडियंस ने, option number A right answer है। हाल ही में कौन मार्कोस त्रोजो के स्थान पर न्यू डेवलपमेंट बैंक की नई प्रमुख बनी है? तो राइट आंसर है साथियों डिल्मा, देखिए डिल्मा रूसेफ, जो कि न्यू डेवलपमेंट बैंक की नई प्रमुख बनी है।
हाल ही में कौन भारतीय मूल के व्यक्ति टेक्स्ट एडिटिंग प्लेटफॉर्म, देखिए टेक्स्ट एडिटिंग प्लेटफॉर्म है ये साथियों, देखिए ग्रामरली के नए सीईओ बने हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा Rahul Roy Chowdhury, option number B. हाल ही में केंद्र सरकार ने केंद्रीय कर्मचारियों का महंगाई भत्ता 4% बढ़ाकर अब कितना कर दिया है? तो साथियों देखिएगा, केंद्र सरकार ने केंद्र, केंद्रीय कर्मचारी जो है उनका महंगाई भत्ता पहले 38% था, अब उसमें 4% बढ़ोतरी की है तो 42% हो गया है। तो option number C right answer है 42%। हाल ही में अर्जेंटीना के लुइस कैफरेली को एबेल प्राइज 2023 मिला है, जो किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो देखिए सबसे पहले ये याद रखिए कि एबेल प्राइज 2023 किसको मिला है, तो अर्जेंटीना के लुइस कैफरेली को। और एबेल प्राइज आप सभी को पता है कि गणित के क्षेत्र में दिया जाता है, मैथमेटिक्स के क्षेत्र में। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो राइट आंसर है साथियों 22 मार्च को, ऑप्शन नंबर ए। कौन सा राज्य हाल ही में राइट टू हेल्थ बिल पारित करने वाला भारत का पहला राज्य बना है? तो देखिए राइट टू हेल्थ बिल पार, पारित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो साथियों आपको याद रखना है Rajasthan, option number D right answer है साथियों। प्रतिवर्ष पूरे भारत में शहीद दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो राइट आंसर है 23 मार्च को। 23 मार्च को सुखदेव, भगत, भगत सिंह और राजगुरु को फांसी दी गई थी, याद रखना। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत की किस प्रथम महिला खिलाड़ी के नाम पर रायबरेली में स्टेडियम बनाया गया है? तो याद रखिएगा हॉकी प्लेयर रानी रामपाल के नाम पर। अगला क्वेश्चन है साथियों, हाल ही में किसे दीपक बागला के स्थान पर इन्वेस्ट इंडिया की नई एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है? तो याद रखना बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखिए मनमीत के चंदा जी को, ऑप्शन नंबर ए, माफ करना मनमीत के नंदा है ना। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश से संबंधित खिलाड़ी टिम पेन ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है? तो याद रखना टिम पेन जो कि ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर क्रिकेट खिलाड़ी हैं, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। कौन व्यक्ति हाल ही में अरुण कुमार सिंह के स्थान पर बीपीसीएल के नए चेयरमैन और प्रबंध निर्देशक बने हैं? तो बीपीसीएल के नए चेयरमैन और प्रबंध निर्देशक कौन बने हैं? तो याद रखना G Krishna Kumar, option number C. Bharat petroleum corporation limited के नए चेयरमैन और प्रबंध निर्देशक आपको याद रखना है साथियों जी कृष्ण कुमार जी बने हैं, option number C right answer है। हाल ही में किस भाषा की प्रसिद्ध लेखिका शिव शंकरी को वर्ष 2022 का सरस्वती सम्मान मिला है? तो साथियों राइट आंसर है तमिल। याद रखिएगा तमिल भाषा की प्रसिद्ध लेखिका शिव शंकरी को वर्ष 2022 का सरस्वती सम्मान मिला है। हाल ही में जारी हुई वर्ष 2023 की वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो साथियों राइट आंसर है 125वां स्थान, ऑप्शन नंबर भी याद रखना। और साथियों विश्व खुशहाली दिवस ये आपका कब मनाया जाता है? तो 20 मार्च को, ये भी आपको याद रखना है। हाल ही में कौन आईटी कंपनी टीसीएस के नए एमडी और सीईओ बने हैं, यानी टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज के नए एमडी और, और सीईओ? तो याद रखना K Kriti Vasan, option number C correct answer है। हाल ही में सेंट्रल बैंकिंग अवार्ड्स में शशिकांत दास जो कि शशिकांत दास को गवर्नर ऑफ द ईयर पाने वाले अब तक के कौन से वे भारतीय बने हैं? तो याद रखना दूसरे, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में कौन भारत, देखिए हाल ही में कौन प्रथम भारतीय मूल के व्यक्ति अमेरिकी एयरफोर्स के सहायक रक्षा मंत्री बने हैं? तो राइट आंसर है साथियों Ravi Chaudhary, option number D correct है। कौन व्यक्ति हाल ही में भारत में अमेरिका के नए राजदूत बने हैं? तो साथियों राइट आंसर है Eric Garcetti, option number B. Next है, हाल ही में जारी सिपरी की वर्ष 2023 की रिपोर्ट के मुताबिक कौन दुनिया का सबसे बड़ा हथियार आयातक देश बना है? तो याद रखिएगा भारत, ऑप्शन नंबर सी। देखिए हाल ही में जारी हुई आईक्यू एयर की वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2022 में भारत को दुनिया भर में कौन सा स्थान मिला है? राइट आंसर है आठवां स्थान। हाल ही में किस पुरुष क्रिकेटर को फरवरी महीने के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो राइट आंसर है हैरी ब्रुक को, जो कि इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं। अगला है, हाल ही में कौन वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की पहली महिला लोको पायलट बनी है? तो याद रखना Surekha Yadav, very very important question है। नेक्स्ट है साथियों, कौन व्यक्ति हाल ही में आईटी कंपनी टेक महिंद्रा के नए एमडी और सीईओ बने हैं? तो देखिए टेक महिंद्रा के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो मोहित, आ, याद रखिएगा Mohit Joshi, option number D. हाल ही में किसे वर्ष 2022 का व्यास सम्मान मिला है? व्यास सम्मान जो कि साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है और ये 2022 का किसको मिला है? तो डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी जी को, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, ऑस्कर अवार्ड्स 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है? तो ऑस्कर अवार्ड्स 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार ब्रेंडन फ्रेजर को मिला है, ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में 10 मार्च 2023 को केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी सीआईएसएफ ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो याद रखिएगा चौवनवा, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में कौन भारतीय वायुसेना में लड़ाकू इकाई की पहली महिला कमांडर बनी है? तो साथियों याद रखिएगा Shalija Dhami, option number C. हाल ही में मानिक शाह लगातार दूसरी बार किस राज्य के मुख्यमंत्री बने हैं? तो राइट आंसर है साथियों त्रिपुरा के, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में कौन न्यूयॉर्क कोर्ट में पहले भारतीय अमेरिकी जज बने हैं? तो करेक्ट आंसर है साथियों अरुण सुब्रमण्यम जी। आप लोग देखिए क्लास को लाइक और शेयर जरूर करते चलना साथियों, ये क्वेश्चंस आपके सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। देखिए हाल ही में नेफ्यू रियो कौन सी बार नागालैंड के मुख्यमंत्री बने हैं? तो भाई नेफ्यू रियो जो कि नागालैंड के मुख्यमंत्री पहले भी बना रहे थे और अभी लगातार पांचवी बार ये नागालैंड के मुख्यमंत्री बने हैं, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में कौन विद्या देवी भंडारी के स्थान पर नेपाल के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो नेपाल के नए राष्ट्रपति अभी कौन है? तो Ramchandra Paudel, option number C correct है। हाल ही में किसने प्रित्जकर, देखिए माफ करना यार, देखिए प्रित्जकर आर्किटेक्चर है ना, आर्किटेक्चर प्राइज 2023 को जीता है। तो याद रखना डेविड चिपरफील्ड ने, है ना।
नेक्स्ट है, हाल ही में किस फुटबॉल टीम ने संतोष ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता है? तो संतोष ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता है साथियों कर्नाटका ने, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में किसने BBC Indian sports women of the year 2022 का पुरस्कार जीता है? तो राइट आंसर है मीराबाई चानू ने, ऑप्शन नंबर सी। देखिए कौन व्यक्ति हाल ही में वित्त मंत्रालय के तहत 28वें लेखा महानियंत्रक बने हैं? तो राइट आंसर है साथियों याद रखना S S Dubey ji, option number C. प्रतिवर्ष दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस ये कब मनाया जाता है? और इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए कि प्रत्येक वर्ष महिला दिवस, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है। चारों में से कोई एक आंसर है, आप लोग कमेंट कर दीजिए। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने इंटरनेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में महिला एकल का खिताब जीता है? तो साथियों याद रखिएगा राइट आंसर है अनुपमा उपाध्याय ने, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में देखिए वो देखिए वो वान थुओंग किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो वियतनाम के, याद रखना ऑप्शन नंबर डी। कौन व्यक्ति हाल ही में पत्र सूचना कार्यालय के नए प्रधान महानिदेशक बने हैं? तो राइट आंसर है राजेश मल्होत्रा जी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे सशस्त्र सीमा बल यानी एसएसबी की नई महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर है साथियों याद रखिएगा रश्मि शुक्ला जी को, option number D. Question number 150, कौन व्यक्ति हाल ही में केंद्रीय विद्युत विनियामक आयोग के नए अध्यक्ष बने हैं? तो राइट आंसर है साथियों Jishnu Barua, option number B. कौन व्यक्ति हाल ही में अरुण चावला के स्थान पर फिक्की के नए महासचिव बने हैं? तो देखिए फिक्की के महा नए महासचिव अभी कौन बने हैं? तो Shailesh Pathak ji, option number D right answer है। हाल ही में किस महिला फुटबॉलर ने FIFA player of the year 2022 का पुरस्कार जीता है? तो साथियों याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी, देखिए एलेक्सिया पुटेलस। हाल ही में किस पुरुष फुटबॉलर ने FIFA player of the year 2022 का पुरस्कार जीता है? तो राइट आंसर है लियोनेल मेस्सी ने, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में जारी हुई वर्ष 2023 की ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत को 55 देशों में कौन सा स्थान मिला है? तो राइट आंसर है बयालीसवां स्थान, ऑप्शन नंबर बी याद रखना। हाल ही में किस क्रिकेट टीम ने ICC women's T twenty world cup 2023 का खिताब जीता है? तो राइट आंसर हो जाएगा साथियों ऑस्ट्रेलिया ने, ऑप्शन नंबर डी। कौन व्यक्ति हाल ही में भारत के नए ड्रग कंट्रोलर जनरल बने हैं? तो देखिए भारत के नए ड्रग कंट्रोलर जनरल कौन बने हैं? याद रखिएगा doctor Rajiv Rajiv Raghuvanshi ji, option number D. हाल ही में यूनिसेफ इंडिया ने किसे अपना नेशनल एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो देखिएगा साथियों यूनिसेफ इंडिया ने किसे अपना नेशनल एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो आयुष्मान खुराना को, ऑप्शन नंबर सी।
हाल ही में कौन शतरंज खिलाड़ी भारत के 80वें ग्रैंड मास्टर बने थे? तो भारत के 80वें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो याद रखना Vignesh N R, option number C. हाल ही में हुई घोषणा के अनुसार किस राज्य में उत्तर भारत का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया जाएगा? तो साथियों राइट आंसर है Haryana, option number B Haryana में। कौन व्यक्ति हाल ही में नीति आयोग के नए सीईओ बने हैं? तो देखिए नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने हैं? तो बीवीआर, याद रखिएगा BVR Subrahmanyam, option number A. Dada Saheb Phalke अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह 2023 में किसे बेस्ट फिल्म का पुरस्कार मिला है? तो याद रखिएगा द कश्मीर फाइल्स को। हाल ही में किस क्रिकेट टीम ने रणजी ट्रॉफी 2022-23 का खिताब जीता है? तो राइट आंसर है सौराष्ट्र ने, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में बाफ्टा अवार्ड शो 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ मुख्य अभिनेता का अवार्ड मिला है? तो साथियों राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा ऑस्टिन बटलर को, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में यूरोपीय संघ ने किस वर्ष से गैस और डीजल कारों की बिक्री पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है? तो 2035 से, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में किस खेल से संबंधित महान भारतीय खिलाड़ी तुलसीदास बलराम का सतासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो याद रखिए फुटबॉल से संबंधित थे। हाल ही में किसे बी एस राजू के स्थान पर भारतीय थल सेना के अगले उप प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है? तो साथियों याद रखिएगा सभी option number A M V Suchindra Kumar ji को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन भारतीय मूल के व्यक्ति वीडियो स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म यूट्यूब के नए सीईओ बने हैं? तो राइट आंसर है Neil Mohan ji, option number D. अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में 100 विकेट लेने वाली पहली भारतीय क्रिकेटर बनी है? तो राइट आंसर है Deepti Sharma, option number A. हाल ही में किसे महाराष्ट्र राज्य का नया राज्यपाल नियुक्त किया गया है? तो करेक्ट आंसर है रमेश बैस को, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में निकोस क्रिस्टो, देखिए हाल ही में निकोस क्रिस्टोडोलाइड्स ये किस यूरोपीय देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो राइट आंसर है साइप्रस के, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में किसे वर्ष 2022 के महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो याद रखिएगा साथियों अप्पा साहेब धर्माधिकारी को, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू भारत के किस पड़ोसी देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो याद रखिएगा बांग्लादेश के। तो बांग्लादेश के नए राष्ट्रपति कौन है? तो मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू। नेक्स्ट है, हाल ही में किस पुरुष क्रिकेटर को जनवरी महीने के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो राइट आंसर है साथियों शुभमन गिल को, option number D Shubman Gill Bharat. देखिएगा साथियों अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन क्रिकेट के तीनों प्रारूपों में शतक जड़ने वाले पहले भारतीय कप्तान बने हैं? तो राइट आंसर है Rohit Sharma, option number C. हाल ही में किस शहर में भारत का पहला ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट खोला गया है? तो ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट भारत में कहाँ खोला गया है पहला? तो कश्मीर में।
Option number B Kashmir. Next है, हाल ही में आरबीआई ने रेपो रेट में 0.25 प्रतिशत की बढ़ोतरी की है, जो अब बढ़कर कितनी हो गई है? तो याद रखिएगा पहले 6.25 था और अब बढ़कर 6.50 परसेंट हो गया है, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में फ्रांसीसी खिलाड़ी राफेल वरेन ने किस अंतर्राष्ट्रीय खेल से संन्यास ले लिया? तो राइट आंसर है फुटबॉल से। हाल ही में के सत्यनारायण राजू किस बैंक के नए एमडी और सीईओ बने हैं? तो साथियों राइट आंसर है केनरा बैंक के, option number A. Next question है, हाल ही में कौन भारतीय मूल की प्रथम महिला हार्वर्ड लॉ रिव्यू की नई अध्यक्ष बनी है? तो राइट आंसर है साथियों Apsara Iyer, option number A. Next है, हाल ही में किस देश से संबंधित खिलाड़ी अरोन फिंच ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? तो अरोन फिंच जो कि ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर थे, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में पैंसठवें ग्रैमी अवार्ड्स के विजेताओं की घोषणा हुई, जो किस क्षेत्र में दिए जाते हैं? तो ग्रैमी अवार्ड्स जो कि संगीत के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है, ऑप्शन नंबर सी। अगला है, प्रतिवर्ष विश्व कैंसर दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो राइट आंसर है साथियों 4 फरवरी को। हाल ही में भारत के किस पड़ोसी देश के पूर्व राष्ट्रपति रहे परवेज मुशर्रफ का 79 यानी उन्यासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो पाकिस्तान के, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में किस राज्य की सरकार ने गरीब महिलाओं के लिए लाडली बहना नामक योजना की शुरुआत की है? तो राइट आंसर हो जाएगा साथियों, याद रखिएगा सभी, मध्य प्रदेश ने, ऑप्शन नंबर डी। कौन व्यक्ति हाल ही में संदीप सिंह के स्थान पर भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख बने हैं? तो याद रखिएगा साथियों Amarpreet Singh, option number D. हाल ही में किस टीम ने मेंस हॉकी वर्ल्ड कप 2023 का खिताब जीता है? तो करेक्ट आंसर है जर्मनी ने, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में किस खेल से संबंधित भारतीय खिलाड़ी मुरली विजय ने अंतर्राष्ट्रीय खेल से संन्यास ले लिया है? तो क्रिकेट से संबंधित। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष पूरे भारत में 30 जनवरी को शहीद दिवस किन की पुण्यतिथि पर मनाया जाता है? तो राइट आंसर है महात्मा गांधी के। नेक्स्ट है, किस खिलाड़ी ने ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 में महिला एकल का खिताब जीता है? तो करेक्ट आंसर है साथियों आर्याना सबलेंका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस खिलाड़ी ने ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब जीता है? तो याद रखिएगा नोवाक जोकोविच ने। देखिए फ्रेंच ओपन और ऑस्ट्रेलियन ओपन दोनों में ही पुरुष की श्रेणी में पुरुष एकल का खिताब वो नोवाक जोकोविच ने ही जीता है, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, किस क्रिकेट टीम ने women's under 19 T twenty world cup 2023 का खिताब जीता है? तो राइट आंसर है साथियों भारत ने, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में देखिए पेट्र पावेल ये किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो याद रखिएगा चेक गणराज्य का, ऑप्शन नंबर ए। प्रतिवर्ष पूरे भारत में राष्ट्रीय पर्यटन दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो राइट आंसर है साथियों 25 जनवरी को, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में 26 जनवरी 2023 को पूरे भारत में गणतंत्र दिवस मनाया गया, तो ये कितनवा गणतंत्र दिवस था? तो याद रखिएगा चौहत्तरवा, ऑप्शन नंबर ए।
हाल ही में किसे टाटा ट्रस्ट के नए सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? तो करेक्ट आंसर होगा सिद्धार्थ शर्मा जी को, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में कुल कितनी हस्तियों को पद्म अवार्ड्स 2023 के लिए चुना गया? तो राइट आंसर है कुल 106 हस्तियों को, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, आईसीसी अवार्ड्स 2022 में किस वर्ष की सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर का पुरस्कार मिला है किसे, है ना? तो आईसीसी अवार्ड्स 2022 में किसे वर्ष 2022 का सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर का पुरस्कार मिला है? तो याद रखिएगा नेट, देखिए नेट सिवर को, जो कि इंग्लैंड की है। आईसीसी अवार्ड्स 2022 में किसे वर्ष 2022 का यानी वर्ष का सर्वश्रेष्ठ पुरुष क्रिकेटर का पुरस्कार मिला है? तो बाबर आजम, जो कि पाकिस्तान के हैं। हाल ही में देखिएगा, हाल ही में 24 जनवरी 2023 को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस यानी इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन मनाया गया, जिसे पहली बार किस वर्ष मनाया गया था? तो राइट आंसर है वर्ष 2019 में, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में नागरिक उड्डयन महानिदेशालय के नए महानिदेशक बने हैं? तो राइट आंसर है विक्रम देवदत्त, याद रखिए। क्वेश्चन नंबर 200 था। क्वेश्चन नंबर 201, प्रतिवर्ष 23 जनवरी को पूरे भारत में पराक्रम दिवस मनाया जाता है, किनकी जयंती पर मनाया जाता है ये पूछा गया है, तो सुभाष चंद्र बोस के जन्मतिथि पर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन अमेरिकी राज्य मेरीलैंड की लेफ्टिनेंट गवर्नर बनने वाली प्रथम भारतीय अमेरिकी बनी है? तो राइट आंसर है साथियों देखिएगा Aruna Miller, option number C. हाल ही में देखिए क्रिस हिपकिंस को किस देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है? तो याद रखिएगा न्यूजीलैंड के, न्यूजीलैंड के नए प्रधानमंत्री हैं ये क्रिस हिपकिंग, हिपकिंस, याद रखिएगा। कौन व्यक्ति हाल ही में वेदांता समूह की कंपनी देखिए कैर्न ऑयल एंड गैस के नए सीईओ बने हैं? तो याद रखिएगा सभी साथी Nick Walker, option number A. हाल ही में कौन भारत का पहला संविधान साक्षर जिला बना है? तो देखिए भारत का पहला संविधान साक्षर जिला कौन बना है? तो याद रखिएगा बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है साथियों, कोल्लम, कोल्लम जिला जो कि केरल राज्य का एक जिला है, option number B Kollam Kerala. हाल ही में 19 जनवरी 2023 को राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? तो याद रखिएगा 18वां, option number B. Next question है, कौन व्यक्ति हाल ही में भारत के नए उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बने हैं? तो देखिएगा भारत के नए उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन बने हैं? तो याद रखिएगा Pankaj Kumar Singh, option number C. हाल ही में किसे आर्मेनिया में भारत की अगली राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तो साथियों राइट आंसर है याद रखिएगा नीलाक्षी सिन्हा जी को, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में किस देश से संबंधित सुंदरी आर बोनी ग्रेबियल ने मिस यूनिवर्स 2022 प्रतियोगी प्रतियोगिता को जीता है? तो राइट आंसर है याद रखिएगा अमेरिका की, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में किसे आईटी कंपनी देखिए कॉग्निजेंट के नए सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? तो साथियों रवि कुमार जी को। हाल ही में कौन तेलंगाना राज्य की पहली महिला मुख्य सचिव बनी है? तो देखिए तेलंगाना राज्य की पहली महिला मुख्य सचिव कौन बनी है? तो Shanti Kumari, option number B.
हाल ही में जारी हुई हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में भारतीय पासपोर्ट को कौन सा स्थान मिला है? तो राइट आंसर है साथियों पचासीवा। हाल ही में कौन भारतीय मूल की व्यक्ति नासा के तकनीकी प्रमुख बने हैं? तो करेक्ट आंसर है याद रखिएगा AC Charnia, option number C. हाल ही में कौन ब्रो के विदेशी असाई असाइनमेंट पर तैनात होने वाली पहली महिला अफसर बनी है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों के Surabhi Jakhmola, option number B. प्रतिवर्ष 12 जनवरी को भारत भर में राष्ट्रीय युवा दिवस किनके जन्मदिन पर मनाया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा स्वामी विवेकानंद के जन्मदिवस पर। नेक्स्ट साथियों, हाल ही में कौन पूरी तरह से डिजिटल बैंकिंग सेवा देने वाला भारत का पहला राज्य बना है? तो देखिए पूरी तरह से डिजिटल बैंकिंग सेवा देने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो केरल, ऑप्शन नंबर ए। कौन व्यक्ति हाल ही में पेटीएम पेमेंट्स बैंक के नए एमडी और सीईओ बने हैं? तो करेक्ट आंसर है साथियों याद रखना Surinder Chawla ji, option number D. कौन व्यक्ति हाल ही में अखिल भारतीय रत्न एवं आभूषण घरेलू उत्पाद के नए चेयरमैन बने हैं? तो करेक्ट आंसर होगा Sanyam Mehra ji, option number B. हाल ही में किस भारतीय राज्य की पहल जगह मिशन को UN habits world habits award 2023 से सम्मानित किया गया? तो याद रखिएगा ओडिशा की, option number C right answer है। हाल ही में कुलदीप सिंह पठानिया को किस राज्य की विधानसभा के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों हिमाचल प्रदेश के, ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में कौन जसप्रीत बुमराह के बाद भारत के अब तक के सबसे तेज गेंदबाज बने हैं? तो याद रखिएगा Umran Malik, option number C. हाल ही में कौन सियाचिन के सक्रिय रूप से तैनात या सियाचिन में सक्रिय रूप से तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी बनी है? तो देखिएगा राइट आंसर है K Shiva Chauhan, option number D correct answer है। कौन व्यक्ति हाल ही में परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के नए अध्यक्ष बने हैं? तो करेक्ट आंसर है साथियों Dinesh Kumar Shukla, option number D. हाल ही में कितनी हस्तियों को वर्ष 2023 के लिए प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार के लिए चुना गया? तो करेक्ट आंसर है कुल 27 हस्तियों को, ऑप्शन नंबर बी। अंतिम क्वेश्चन है आज की क्लास का, कौन व्यक्ति हाल ही में इंडियन ओवरसीज बैंक के नए एमडी और सीईओ बने हैं? तो राइट आंसर है Ajay Kumar Srivastava, option number C. अब साथियों मैं कल आपको वर्तमान में कौन क्या कहाँ ये जुलाई 2023 तक अपडेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो दूंगा, उस क्लास को आप लोग कल जरूर देख लेना। आपको आज का ये क्लास कैसा लगा है आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। और हाँ साथियों, बहुत मेहनत करते हैं आपके लिए, तो वीडियो को लाइक और अपने सभी दोस्तों के साथ एक बार ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। और देखिए ये जो क्वेश्चंस थे मैंने बहुत ही ज़्यादा एनालिसिस के साथ रिसर्च करके एक एक क्वेश्चन छाट छाट के लिया है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले क्लास में, तब तक बिल्कुल स्वस्थ रहें। तब तक के लिए जय हिंद साथियों, वंदे मातरम।